Hello students, welcome back to elitetutors. चलिए इस वीडियो में हम कंटिन्यू uh, करने वाले हैं चैप्टर नंबर वन पार्ट सिक्स, और इसमें हम देखने वाले हैं सॉल्व एग्जांपल्स, और जो आपके टेक्स्ट बुक में पेज नंबर सिक्स पे है। तो सॉल्व एग्जांपल को सॉल्व करने से पहले जितने भी फॉर्मूले का यूज़ होने वाला है पहले हम वो देखने वाले हैं और कुछ बेसिक कंसेप्ट समझने वाले हैं और फिर हम सॉल्व करेंगे। जैसे ये फॉर्मूला है फोर्स का जो न्यूटन ने दिया था कि F which is equal to G into M one into M two upon D square. तो ये फॉर्मूला क्या था कि अगर दो बॉडीज़ है डिफरेंट मासेस के हो या सेम मासेस के हो, तो उनके बीच में अट्रैक्शन फोर्स होता है, और अगर वो अट्रैक्शन फोर्स अगर आपको फाइंड आउट करना है तो वो ये फॉर्मूले से आप फाइंड आउट कर सकते हो। तो ये फॉर्मूले में न्यूटन ने क्या बोला था कि force is directly proportional to the product of masses and inversely proportional to the square of the distance between the objects. तो इसका क्या मतलब है कि फोर्स जो यहाँ पे रहेगा, इन दोनों बॉडीज़ के बीच में जो फोर्स रहेगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शन है to the product of masses. मतलब अगर इनके मास बढ़ाते चले जाओगे तो इनके बीच में जो फोर्सेस रहेंगे वो भी बढ़ते चले जाएंगे। लेकिन inversely proportional to the square of the distance, जिसमें से डिस्टेंस पे आप फोकस करिए कि अगर आप डिस्टेंस इंक्रीज करोगे, डिस्टेंस दूर करते चले जाओगे तो फोर्स कम होते रहेगा। तो इन्वर्स रिलेशन में आपको पता है कि यही होता है कि एक चीज़ बढ़ता है तो दूसरा कम होता है। तो अगर डिस्टेंस बढ़ेगा, दोनों बॉडीज़ के बीच में आप डिस्टेंस बढ़ाते चले जाओगे तो दोनों के बीच में जो अट्रैक्शन फोर्स है वो कम होते रहेगा, जिसको आप इन्वर्स प्रोपोर्शन बोलोगे। लेकिन दोनों बॉडी में से अगर मास आप इंक्रीज़ करते चले जाओगे और मास को प्रोडक्ट करोगे तो जो वैल्यू अगर इंक्रीज़ होते जा रहा है तो दोनों के बीच का जो फोर्स है वो भी ज़्यादा होएगा। मतलब अगर इसके मास, अभी अगर कोई फोर्स है, अगर इसमें से इस, इसका मास आप ज़्यादा कर देते हो तो दोनों के बीच में जो फोर्स है वो भी ज़्यादा हो जाएगा। तो इसीलिए न्यूटन ने बोला था कि force is directly proportional to the product of masses and inversely proportional to the square of the distance. और जब भी प्रोपोर्शनैलिटी आता है तो एक कांस्टेंट टर्म ज़रूर आता है, जो मैंने आपको पहले वीडियोस में भी बताया है। तो यहाँ पे इस केस में जो कांस्टेंट जो कांस्टेंट है प्रोपोर्शनैलिटी का जो कांस्टेंट है वो न्यूटन ने जी अज्यूम किया, जिसको यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट बोलते हैं, और जिसका एक वैल्यू फिक्स है जो न्यूटन ने नहीं फाइंड आउट किया था, बल्कि हेनरी कैवेंडिश जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने एक्सपेरिमेंटली ये वैल्यू फाइंड आउट किया था, six point six seven into ten raise to minus eleven newton metre square per kilogram square. तो ये वैल्यू आपको बाय हार्ट करना है, क्योंकि सम्स में हमको ये वैल्यू खुद से याद रखना पड़ेगा। ये वैल्यू दिया भी जा सकता है, नहीं भी दिया जा सकता है, आपको ये फाइंड आउट करना है, क्योंकि ये यूनिवर्सली ग्रेविटेशनल कांस्टेंट वैल्यू है स्टूडेंट्स, ये फिक्स रहता है, क्योंकि प्रोपोर्शनलिटी में कांस्टेंट आता है, या मैंने आपको पहले बताया है वीडियोस में, पहले के वीडियोस में।
तो ये फॉर्मूला आप तब यूज़ करोगे जब आपको दो बॉडीज़ के बीच में जो फोर्स, अट्रैक्टिव फोर्स पूछा जाएगा, तब आप ये यूज़ करोगे। इसमें एक चीज़ और आपको बता रहा हूँ कि ये जो एरो है और ये जो एरो है और ये जो सेम सेम एफ लिखा है, इसका क्या मीनिंग है। ये एरो का मतलब है कि ये फील कर रहा है इस तरफ जाने का मतलब ये इसको इस तरफ खींच रहा है, और ये फील कर रहा है इस तरफ जाने का मतलब ये इसको इस तरफ खींच रहा है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि अगर मैं आपको बोलूँ कि आपको इसका मास भी पता है, इसका भी मास भी पता है, आपने दोनों का मास लिखा, यहाँ पे मल्टीप्लाई किया, आपको दोनों की बॉडी के बीच का डिस्टेंस भी पता है, आपने वो भी लिखा, उसको स्क्वायर भी किया, आपको ग्रेविटेशनल कांस्टेंट भी पता है, आपने सब सॉल्व कर लिया। और सपोज़ आप आपने फाइंड आउट किया कि दोनों के बीच में जो फोर्स आ रहा है वो टू न्यूटन का फोर्स आ रहा है, तो कौन सा बॉडी टू टू न्यूटन का फोर्स अप्लाई कर रहा है, ये अप्लाई कर रहा है इसके ऊपर या ये अप्लाई कर रहा है इसके ऊपर? तो आपको लगे कि जैसे ये अप्लाई कर रहा है, तो आपको ये बता रहा हूँ कि दोनों सेम फोर्स अप्लाई करेंगे। टू न्यूटन का फोर्स ये भी इसके ऊपर अप्लाई कर रहा है अपनी तरफ अपनी तरफ खींचने के लिए, और टू न्यूटन का फोर्स ये भी अप्लाई कर रहा है इसके ऊपर अपनी तरफ खींचने के लिए। दोनों का फोर्स सेम रहेगा लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में रहेगा। तो अगर दोनों का फोर्स सेम रहता है तो अग, अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं कि ये अगर अर्थ है और ये आप हो जो इतने बड़े नहीं रहोगे, एकदम छोटे रहोगे, तो अर्थ का एक मास है जो बहुत ज़्यादा मास है और आपका भी एक मास है जो बहुत कम है, अर्थ से कंपेयर करोगे तो अगर अर्थ ने इनकेस टू न्यूटन कम है, अगर अर्थ ने टू न्यूटन का फोर्स अगर आपके ऊपर अप्लाई किया है तो आपको पता है कि आप भी सेम टाइम पे अर्थ के ऊपर भी टू न्यूटन का फोर्स अप्लाई कर रहे हो। लेकिन अगर आप हवे में हो इसके ग्रेविटेशनल फील्ड के अंदर, तो आप अर्थ को अपनी तरफ खींचोगे क्या अर्थ आपको अपनी तरफ खींचेगा? तो अर्थ के ऊपर आप जाके गिरोगे, ना कि अर्थ आपके ऊपर आएगा। लेकिन आप भी वही फोर्स अप्लाई कर रहे हो जो अर्थ आप, आपके ऊपर अप्लाई कर रहा है। तो ऐसा क्यों हो रहा है कि आप अर्थ के ऊपर जाके गिर रहे हो? तो यहाँ पे फोर्स से नहीं हो रहा, यहाँ पे एक्सिलरेशन से आपको समझना पड़ेगा, एक्सिलरेशन, क्योंकि जिसका मास ज़्यादा होता है वो छोटे वाले बॉडी के ऊपर एक्सिलरेशन प्रोड्यूस करता है। अब एक्सिलरेशन का क्या मतलब है? अगर आप एक स्कूटी पे स्कूटी को स्टार्ट करके बैठे हो, खड़े हो, समझो रेडी हो, और आपने एक्सेलरेट किया तो स्कूटी भागना चालू करेगी। तो जैसे ही आपने एक्सेलरेशन किया स्कूटी का भागना शुरू हो गया, मतलब वेलोसिटी आ गया उसके अंदर। तो एक्सेलरेशन से वेलोसिटी मतलब चेंज होता है। तो यहाँ पे जब ये बॉडी जिसका ज़्यादा मास रहेगा, अगर उसने उसके वजह से छोटे वाले बॉडी के ऊपर क्या होएगा, एक्सेलरेशन आएगा। तो जब ये एक्सेलरेशन होएगा और इसका वेलोसिटी चेंज होगा तो ये बॉडी इस तरफ मूव होना चालू होएगा। मतलब एक बड़ा बॉडी जो है वो छोटे बॉडी पे एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करता है और फिर उस एक्सेलरेशन की वजह से वेलोसिटी चेंज होता है और धीरे धीरे फिर वो बॉडी छोटे बड़े बॉडी की तरफ मूव होता है। और यही वजह है कि अर्थ हमारी तरफ नहीं आएगा, क्योंकि हम अर्थ को उतना एक्सेलरेशन नहीं दे पाएंगे जितना अर्थ हमको देता है। इनफैक्ट ज़ीरो के बराबर देंगे, अर्थ अपनी जगह से ज़रा भी नहीं हिलेगा, लेकिन हम और जितने भी ऑब्जेक्ट अर्थ के ऊपर जाएंगे सब एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वजह से अर्थ की तरफ आएंगे। तो ये आपको याद रखना है। तो फोर्स दोनों सेम रहता है, अपोजिट डायरेक्शन होता है, लेकिन एक्सेलरेशन की वजह से फिर वो दूसरा बॉडी एक्सेलरेट होता है और बड़े मास की तरफ वो चलाता है। एक तो ये आप याद रखिए कि जब भी आपको दो बॉडी के बीच में फोर्स के बारे में पूछा जा रहा है तो आप ये फॉर्मूला यूज़ करोगे। और उसके बाद हमारे पास न्यूटन के तीन लॉज जो हैं, first law of equation, second और थर्ड जो है, ये तीनों लॉ का यूज़ होने वाला है इस सॉल्व एग्जांपल को सॉल्व करने के लिए। अब यहाँ पे किसको कौन से फॉर्मूले को कहाँ पे यूज़ करना है तो उसके लिए आपको ये समझना पड़ेगा। जैसे ये फॉर्मूला क्या है फर्स्ट लॉ का कि v which is equal to u plus a t. तो यहाँ पे v है फाइनल वेलोसिटी, u है इनिशियल वेलोसिटी। इनिशियल वेलोसिटी दो टाइप की होती है। अगर आप आ, कार लेके खड़े हो और उसके बाद फिर आप फाइव मीटर पर सेकेंड से चलने लगे, तो जब खड़े थे तो ज़ीरो पे थे तो ज़ीरो इनिशियल वेलोसिटी है, और जब चलने लगे फाइव मीटर पर सेकेंड से तो वो फाइनल वेलोसिटी होगी। या आप पहले से कार को फाइव मीटर पर पर सेकेंड के हिसाब से चला रहे थे, फिर आपने एक्सेलरेशन किया और आपकी स्पीड आपने बढ़ा के टेन कर दिया, तो फाइव इनिशियल बन जाएगा और जो चेंज हुआ टेन है वो फाइनल हो जाएगा। तो ये दो वेलोसिटी है और ए है एक्सेलरेशन। जब भी आप एक्सेलरेशन दोगे तभी वेलोसिटी में चेंजेस आएगा और तभी वेलोसिटी शुरू होगा। टी का मतलब टाइम है, ये आपको पता है। तो इन चार टर्म में से v, u, a और t, इन चारों में से कोई एक टर्म अगर मिसिंग है डेटा में आपके क्वेश्चन में और बाकी सबके वैल्यूज़ अगर आपके पास हैं तो आपको ये फॉर्मूला यूज़ करना है। मतलब अगर v फाइंड आउट करना है आपको, u और a और t आपके पास है तो आप ये फॉर्मूला यूज़ कर सकते हो। उसी तरह यहाँ पे भी तीन टर्म है, एक फोर्स है, एक मास है और एक एक्सेलरेशन है। इन तीनों में से कोई एक चीज़ अगर मिसिंग है, बाकी सबके वैल्यूज़ अगर आपके पास हैं, आपको क्वेश्चन रीड करना है, आपको फाइंड आउट करना है कि क्या चीज़ दिया है क्या चीज़ नहीं दिया है। अगर वहाँ पे आपको ये समझ में आ रहा है कि ये दो चीज़ दिया है, एक चीज़ पूछा है, तो आपको ये फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा। और वही चीज़ यहाँ पे भी न्यूटन के थर्ड लॉ में भी आने वाला है। और ये जो फॉर्मूला S which is equal to U T plus half A T square, इसमें भी चार टर्म है। एक एस जो आप बोलोगे डिस्प्लेसमेंट है और वही डिस्टेंस भी है, ये एक वेक्टर क्वांटिटी है और डिस्टेंस अगर डायरेक्शन नहीं है, ये भी यहाँ पे वेक्टर क्वांटिटी है, तो डिस्टेंस भी वही चीज़ है, डिस्प्लेसमेंट भी वही चीज़ है। इनफैक्ट ये जो फॉर्मूला है ये कभी कभी आर स्क्वायर करके देगा और सॉल्व एग्जाम्पल में दिया भी है, लेकिन मैंने डी स्क्वायर के फॉर्मूले से आपको मैं सॉल्व कराने वाला हूँ। दोनों वन इन द सेम है। आर हम लेते हैं जब प्लानट प्लानट के बारे में डिस्कस करते हैं और बाकी डी हम लेंगे जब दो बॉडीज़ जो ज़मीन के ऊपर है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, तो दोनों one in one in the same है। तो डी स्क्वायर, आर स्क्वायर और एस समझिए सेम है, डिस्प्लेसमेंट मतलब ये डिस्प्लेसमेंट है, डिस्टेंस है समझिए। यू है फिर से वही इनिशियल वेलोसिटी, टी है फिर से वही टाइम और ए है एक्सेलरेशन और फिर से टी वही टाइम है। तो अगर डिस्प्लेसमेंट, इनिशियल वेलोसिटी, टाइम दोनों भी सेम है और एक्सेलरेशन, इन चारों में से कोई एक चीज़ का वैल्यू आपसे पूछा है और बाकी तीनों का दिया है, कोई भी हो सकता है, तो आप ये फॉर्मूला यूज़ करोगे। ये फॉर्मूला हमको, ये तीनों फॉर्मूला इनफैक्ट सॉल्व एग्जांपल में यूज़ होने वाला है, ये तो ज़रूरी है और बाकी ये सब भी यूज़ होगा। जैसे जैसे हम देखेंगे वैसे वैसे समझेंगे। सबसे पहले आपको एक चीज़ और है कि इनके सबके यूनिट्स आपको याद रहने चाहिए, क्योंकि यूनिट्स आप डेटा लिखने टाइम लिखोगे और बाद में फिर सॉल्व करने के बाद फाइनली जो चीज़ आपको मिलेगा उसके सामने उसका यूनिट लिख दोगे।
तो फोर्स का जो यूनिट है वो न्यूटन है। ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का यूनिट है newton metre square per kilogram square. और ये भी मैंने वीडियो में बताया किस तरह हमको ये मिला है यूनिट। मास होना चाहिए कि, अ, किलोग्राम में, अगर ग्राम में दिया तो आपको किलोग्राम में चेंज करना पड़ेगा। ये चेंज करने की ज़रूरत नहीं, ये सब चेंज करने के लिए नहीं आएगा आपको। ये आ सकता है वापस से डिस्टेंस, चाहे डिस्प्लेसमेंट की बात हो चाहे रेडियस बोल के दिया हो, वो मीटर में होना चाहिए। इनिशियल वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी का यूनिट मीटर पर सेकंड होता है। ये चेंज करने के लिए क्वेश्चन आपको नहीं मिलेगा। एक्सेलरेशन को भी चेंज करने के लिए क्वेश्चन नहीं आएगा। मीटर पर सेकंड स्क्वायर इसका यूनिट है। टाइम का यूनिट सेकंड है, ये चेंज करने के लिए आ सकता है। टाइम आपको मिनट्स में दे सकता है, आपको सेकंड में चेंज करना पड़ेगा। डिस्टेंस आपको किलोमीटर में दे सकता है, आपको मीटर में चेंज करना पड़ेगा। सेंटीमीटर में दे सकता है, आपको मीटर में चेंज करना पड़ेगा। ये ग्राम में दे सकता है, आपको किलोग्राम में चेंज करना पड़ेगा। बाकी सारी चीज़ें चेंज चेंज करने के लिए नहीं आएंगे। तो आपको ये चारों फॉर्मूले याद रखना है इस सॉल्व एग्जाम्पल के लिए, और ये यूनिट्स याद रखना है। और कुछ चीज़ें और देखते हैं, उसके बाद हम शुरू करते हैं। जैसे देखिए कि अगर दो लोग हैं और अपने कमरे में बैठे हैं, ये एक कमरा नहीं दिख रहा है लेकिन एक कमरे में बैठे हैं, तो इसका भी एक मास है और इसका भी एक मास है, और सपोज़ करें इसका मास ज़्यादा है और इसका मास कम है, और इन दोनों के बीच में कुछ डिस्टेंस है, और डिस्टेंस कहाँ से कहाँ तक रहेगा वो मैंने वीडियो में बताया है सेंटर ऑफ मास को लेके, वो यहाँ पे डिस्कस नहीं कर रहे हैं। तो ये कमरे में बैठा है स्टूडेंट्स, दोनों जन कमरे में बैठे हैं, तो क्या इनके दोनों के बीच में भी कुछ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रहेगा? तो अभी जो हमने फॉर्मूला देखा तो उसके बेस पे अगर बोला जाए तो यस, इनके बीच में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रहेगा। अगर हमने कैलकुलेट किया तो वो हमको मिलेगा भी। लेकिन अगर ये इस कमरे में, जिस कमरे में ये लोग बैठे हैं, अगर ये ज़िंदगी भर इसी तरह बैठे रहेंगे तो कोई किसी भी तरफ मूव नहीं होने वाला है। जबकि मैंने आपको बताया था कि हम अर्थ की तरफ मूव होते हैं क्योंकि हमारा मास बहुत कम होता है, अर्थ का मास बहुत ज़्यादा होता ज़्यादा होता है, जिससे अर्थ क्या करता है, हमारे बॉडी हमारे ऊपर एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करता है और हम अर्थ की तरफ जाते हैं। तो वैसे यहाँ पे भी अगर ये हैवी बॉडी है और ये कम बॉडी है तो ये इसके ऊपर एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करेगा और इसको इस तरफ जाना पड़ेगा। लेकिन अगर ये कमरे में यूं ही बैठे रहेंगे तो ये ज़िंदगी बीत जाएगी, ये ज़रा भी खसकने वाले नहीं है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे इनके ऊपर दो फोर्स एक्स्ट्रा इनके ऊपर इफेक्ट कर रहा है। जैसे एक तो ये जिस चेयर पे बैठे हैं, जहाँ पे ये कांटेक्ट कर रहे हैं, चेयर का और इनका जहाँ पे कांटेक्ट हो रहा है, तो कांटेक्ट पे भी एक फोर्स क्रिएट होता है जिसको बोलते हैं फ्रिक्शनल फोर्स। तो यहाँ पे एक तो फ्रिक्शनल फोर्स है जो इनको हटने नहीं दे रहा है। दूसरा, ये लोग जहाँ पे बैठे हैं कमरे में, वो कमरा एक बहुत बड़े अर्थ के एक छोटे से टुकड़े पे, ये तो बहुत बड़ा जगह दिख रहा है, मतलब अर्थ के ऊपर बैठे हैं लोग, ठीक है। तो अर्थ तो खुद एक बड़ा बॉडी है, तो अर्थ ने तो वैसे भी इनको अपनी तरफ खींच के रखा है। तो ये लोग जब अर्थ अर्थ अगर उनको सेंटर की तरफ खींच के रखा है तो ये लोग आपस में कैसे जाएंगे? तो अगर इनका फ्रिक्शनल फोर्स जो अर्थ की वजह से, ये समझिए ये भी तो अर्थ के ऊपर ही है चेयर भी, अगर चेयर भी गायब कर दी जाए, अर्थ भी गायब कर दी जाए, मतलब इनका फ्रिक्शनल फोर्स जो है अगर वो ज़ीरो कर दिया जाए, मतलब रहे नहीं, ना अर्थ रहे ना ही चेयर रहे, तब आपको पता है अगर ये लोग स्पेस में आ जाते हैं, एकदम गायब हो जाते हैं, चेयर भी गायब हो जाता है या चेयर के साथ चले जाएंगे स्पेस में, तो अब क्या होगा, ये जो हैवी बॉडी वाला, जो मास वाला जो ये इंसान है, ये इसको अपनी तरफ खींचना चालू करेगा, एक्सेलरेशन इसके ऊपर प्रोड्यूस करेगा। तो ये कब हो पाएगा, जब फ्रिक्शन फोर्स नहीं रहेगा। तो ये आपको याद रखना है। चलिए हम शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन जो आपको दिया है कि एग्जाम्पल वन में कि Mahendra and Virat are sitting at a distance of one metre from each other. तो महेंद्र और विराट दोनों sitting at a distance of one metre, दोनों एक दूसरे से एक मीटर के डिस्टेंस पे बैठे हैं from each other. Their masses are 75 kilogram and 80 kilogram respectively. तो 75 किलोग्राम महेंद्र का मास है और 80 किलोग्राम विराट का मास है और दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो वन वन मीटर है। क्या पूछा देखिए, what is the gravitational force between them, दोनों के बीच में जो फोर्स है वो क्या है। तो आपको मैंने पहले ही बताया कि दोनों के बीच का अगर फोर्स पूछा जाता है तो ये फॉर्मूला आएगा। तो ये फॉर्मूले के लिए आपको क्या क्या चाहिए, आपको दोनों का मास चाहिए, तो आपके पास है एक 75 केजी और एक 80 केजी। आपको दोनों के बॉडी के बीच का डिस्टेंस चाहिए, डिस्टेंस, और वो भी यहाँ पे दिया वन मीटर। और एक ग्रेविटेशनल कांस्टेंट चाहिए जो आपने आपको बाय हार्ट करना पड़ेगा। और अगर यूनिट की बात करते हैं तो ये मैंने आपको यूनिट बताया था, तो मासेस के जो यूनिट है वो किलोग्राम में होना चाहिए। तो यहाँ पे दिया है देखिए 75 किलोग्राम 80 किलोग्राम। डिस्टेंस जो है वो मीटर में होना चाहिए, डिस्टेंस मीटर में होना चाहिए, यहाँ पे मीटर में दिया है। और ये जो है ये आपको बाय हार्ट ही करना है, ये तो आपको सेम ही लिखना है इसके साथ। तो यहाँ पे किसी भी यूनिट को आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं। अगर ये ग्राम में दिया होता तो आपको किलोग्राम में चेंज करना पड़ता था, ये अगर मीटर से हटा के सेंटीमीटर में या किलोमीटर में दिया रहता तो भी आपको चेंज करना पड़ता था मीटर में। ऐसा यूनिट में आपको ये सारी चीज़ करना पड़ता है। तो चलिए हमको दिया क्या है, तो हमको यहाँ पे अगर देखेंगे तो पहले ये बताया कि दोनों के बीच का डिस्टेंस वन मीटर है, तो आप कहीं से भी शुरू कर सकते हो। तो हमने शुरू किया सपोज कि डिस्टेंस जो है वो वन मीटर है, उसमें से एक का मास 75 केजी है और एक का मास 80 केजी है। तो एक को एम वन ले लेते हैं, एक को एम टू ले लेते हैं। तो यहाँ पे एम वन सेवेंटी फाइव के जी है और एम टू क्या है, एटी के जी है। और फिर हमसे क्या पूछा है, फोर्स पूछा है। लेकिन ये दो हमारे पास है, ये है और ये भी चीज़ हमारे पास होना चाहिए और ये हमको बाय हार्ट करना है। तो इसका वैल्यू भी हम लिख लेते हैं कि six point six seven into ten raise to minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर। तो ये सब अगर हमारे पास है, मास भी है, डिस्टेंस भी है, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट भी है, तो ये सबको लिखने के बाद जो आपको वैल्यू मिलेगा सॉल्व करने के बाद, वही तो दोनों के बीच का अट्रैक्शन फोर्स रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे फॉर्मूला लिखते हैं कि therefore F which is equal to G into M one M two upon D square. तो ये तीनों भी मल्टीप्लिकेशन में, ये बीच में नहीं है कहीं पे, फॉर्मूला ऐसा लिखा है इसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन ये तीनों भी मल्टीप्लिकेशन में है। तो हम यहाँ पे वैल्यू लिखते हैं इनका which is equal to G, अगर आप देखोगे तो ये लिखना है आपको six point six seven into ten raise to minus eleven. Unit अब मत लिखिए, लास्ट में आपको जब सब वैल्यू मिल जाएगा तो फोर्स अब आपको मिलेगा, तो आपको उसके बाद न्यूटन लिखना है। तो फिर multiply by M one mass one जो आप सेवेंटी फाइव के जी में से सेवेंटी फाइव लिख दीजिए, और एम टू एटी के जी है तो आप एटी लिख दीजिए, और डिवाइड बाय यहाँ पे डिस्टेंस का स्क्वायर है, डिस्टेंस वन मीटर दिया है, सिंपल दिया है, तो वन का स्क्वायर करेंगे तो आपको पता है वन का स्क्वायर वन आएगा और फिर किसी भी नंबर के डिनोमिनेटर में वन आएगा तो वो चला जाएगा, मतलब आपको सिर्फ न्यूमरेटर सॉल्व करना है। तो फिर अब यहाँ पे हम लिखते हैं which is equal to six point six seven को सेम लिखते हैं, six point six seven multiply by इसको भी सेम लिखते हैं ten raise to minus eleven. और यहाँ पे जब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे सेवेंटी फाइव को एटी से, तो वो आपको मिलेगा सिक्स थाउजेंड। तो आपने इन दोनों को मल्टीप्लाई किया और यहाँ पे लिखा और फिर ये चीज़ को यहाँ पे लिखा और डिनोमिनेटर को आपको लिखना नहीं है। तो अब आपको इसको सॉल्व करना है और इसको आप सिंप्लीफाई कैसा कर सकते हैं। इसको लिखा सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन, यहाँ पे इसको भी सेम लिख दिया ten raise to minus eleven multiply by six thousand का मतलब ये होता है सिक्स इंटू वन थाउजेंड, और वन थाउजेंड का मतलब क्या होता है, वन थाउजेंड का मतलब होता है ten multiply by ten multiply by ten, मतलब टेन थ्री टाइम है। तो ये जो वन थाउजेंड लिखा है आप उसके प्लेस पे लिख दीजिए टेन रेज टू थ्री, तो यहाँ पे आ जाएगा टेन रेज टू थ्री। फिर उसके बाद ये दोनों को साथ में लिखिए और ये दोनों को साथ में लिखिए, तो ये हो जाएगा six point six seven multiply by six, फिर multiply by ten raise to minus eleven और फिर multiply by ten raise to three. और फिर आपको एक फार्मूला याद आना चाहिए लोअर क्लासेस में से कि अगर a raise to m multiply by a raise to n होता है तो हम क्या करते थे, a raise to m plus n करते थे। मतलब अगर ये दोनों सेम है और ये दोनों अलग अलग है तो इन दोनों पावर को प्लस करते। तो यहाँ पे दोनों भी टेन है ए के जैसा और ये एम और एन डिफरेंट है तो दोनों को प्लस करना है, मतलब माइनस इलेवन को प्लस करना है थ्री से, तो माइनस प्लस माइनस होगा तो जिसका वैल्यू आ जाएगा आपको एट, और सिंस ये ग्रेटर नंबर है तो माइनस एट आ जाएगा। मतलब ये पूरा जो पावर है ये बन के हो पूरा मिल के बन जाएगा ten raise to minus eight. तो इन दोनों के प्लेस पे हम लिख देते हैं ten raise to minus eight, तो ये हो जाएगा which is equal to six point six seven multiply by six multiply by ten raise to minus eight. और अब आप क्या करिए, uh, इन दोनों को मल्टीप्लाई करिए। तो जब आप मल्टीप्लाई करोगे इसको तो आपको मिलेगा फोर्टी पॉइंट ज़ीरो टू और फिर यहाँ पे ये रहेगा ten raise to minus eight. और आपको करना क्या है कि डेसिमल जो सिस्टम है वो एक के बाद आपको करना है, मतलब ये डेसिमल पॉइंट आपको यहाँ पे लाना है। तो जब भी हमको आ, कोई भी नंबर में डेसिमल पॉइंट को लेफ़्ट साइड में मूव करना पड़ता है तो आप, आपको टेन से या हंड्रेड से या थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ता है, डिपेंड करता है कितना मूव कर रहे हो। अगर एक प्लेस मूव करना चाहते हो तो टेन से, दो प्लेस मूव करना चाहते हो तो हंड्रेड से। तो हमको सिर्फ एक प्लेस मूव करना है यहाँ से, तो आपको क्या करना पड़ेगा, टेन से इसको डिवाइड करना पड़ेगा। लेकिन आप अपनी मर्जी से अगर इसको टेन से डिवाइड कर रहे हो तो रूल के हिसाब से आपको टेन से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, मतलब टेन अपॉन टेन करना पड़ेगा यहाँ पे। तो मैं आपको सिर्फ दिखा रहा हूँ यहाँ पे, फिर हम डायरेक्टली लिखेंगे।
कि 40.02 को जब आप 10 से मल्टीप्लाई करोगे, डिवाइड करोगे और 10 से मल्टीप्लाई भी करोगे तो इसके वजह से ये एक पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा। इन पूरे को अगर आप सॉल्व करोगे तो ये बन जाएगा 4.002 और ये पूरा एक मिल के इतना हो जाएगा। फिर ये जो इंटू टेन बच रहा है ये आपका बचेगा। तो यहाँ पे हम अगर लिखें तो ये इस, इस तरह हो जाएगा four point zero zero two into ten raise to minus eight और फिर इंटू ये टेन, इंटू ये टेन जिसका पावर अगर कुछ नहीं तो वन है, सपोज करिए, सपोज मतलब रहते है ये वन। अब ये फिर से क्या बन रहा है आपका, वही a raise to m multiply by a raise to n, तो आपको दोनों पावर को प्लस करना है। तो अगर माइनस एट को और प्लस वन को सॉल्व करते हैं तो आपको मिल जाएगा माइनस सेवन। तो इसका मतलब पूरा वैल्यू जो है ten raise to minus seven हो जाता है। तो फाइनली जो फोर्स है वो आपको मिलेगा four point zero zero two into ten raise to minus seven newton. अब इस पर आप ध्यान दीजिए कि ten raise to minus seven का क्या मतलब है कि four point zero zero two को डिवाइड करिए टेन मतलब सेवन टाइम ज़ीरो से। अगर आप सेवन टाइम यहाँ पे ज़ीरो लिखते हो तो ये पॉइंट, ये पूरे टेन को हटाने के लिए, सेवन ज़ीरो को हटाने के लिए पॉइंट को सेवन टाइम यहाँ पे लेके जाना पड़ेगा। मतलब ये zero point zero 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 four zero zero two कितना छोटा फोर्स है ये आप समझिए, कितना छोटा फोर्स है, बहुत ज़्यादा ही कम फोर्स है। तो चलिए ये है आपका इन दोनों महेंद्र और विराट के बीच का फोर्स जो बहुत ही ज़्यादा कम है। चलिए इसके बाद देखते हैं। चलिए इसके बाद टेक्स्ट बुक में क्या लिखा है कि महेंद्र एंड ये तो लिखा है क्वेश्चन, वापस आपको बता रहा हूँ, ये तो हो गया। इन दोनों के बीच का जो फोर्स है, the gravitational force between Mahendra and Virat is four point zero zero two into ten raise to minus seven newton. तो ये जो फोर्स है ये बहुत ज़्यादा ही कम है, किसके लिए, इन दोनों के लिए। और वे लोग बेंचेस पे बैठे हैं, यहाँ पे हमने चेयर का एग्जाम्पल लिया था। अब यहाँ पे क्या लिखा है कि this is a very small force, ये जो फोर्स है बहुत ही मामूली का मामूली सा फोर्स है। If the force of the friction, लेकिन अगर ये जो फ्रिक्शन का फोर्स है, बेंच पे एक ही बेंच पे बैठे वो लोग, यहाँ पे चेयर का एग्जाम्पल लिया, थोड़ा सा आपको एडजस्ट करना है। तो if the force of friction between Mahendra and the bench, Mahendra suppose ये महेंद्र है जिसका मास 75 के जी है, कम है, और ये विराट है जिसका मास 80 के जी है, ज़्यादा है, तो ऑब्वियसली एक्सेलरेशन इसके ऊपर प्रोड्यूस होएगा और ये इसकी तरफ मूव होना चालू करेगा, ना कि ये इसकी तरफ आएगा। क्योंकि मैंने आपको पहले बताया था कि हैवी जो बॉडी होता है वो जो उससे कम मास वाला बॉडी होता है, लाइट होता है, उसके, उसको, उसके ऊपर क्या करता है, वो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करता है। तो महेंद्र जो है वो विराट की तरफ मूव होना चालू करेगा, लेकिन कब, जब ये फ्रिक्शन नहीं रहेगा तब, क्योंकि अभी तो फिलहाल अर्थ ने, चेयर ने ही इनको क्या करके रखा, पकड़ के रखा अपनी तरफ। तो यहाँ पे क्या लिखा है कि if the force of friction between Mahendra and the bench on which he is sitting is zero, अगर ये ज़ीरो हो जाता है, ऐसा अज्यूम करते हैं कि अगर इनका जो फ्रिक्शनल फोर्स है ये ज़ीरो हो रहा है, अब इनके ऊपर कोई दूसरा फोर्स एक्ट नहीं कर रहा है कहीं से भी, Then he will start moving towards Virat. तब ये जो महेंद्र है ये विराट की तरफ मूव होना चालू करेगा under the action of this force. ये जो फोर्स आपको मिला है इतने ही फोर्स पे, ये भले बहुत कम फोर्स है लेकिन इतने ही फोर्स के वजह से इसके अंदर एक्सेलरेशन आएगा और ये कुछ कुछ सेकंड्स में कुछ कुछ डिस्टेंस इसकी तरफ कवर करना चालू करेगा, क्योंकि सिंस फोर्स बहुत कम है, बहुत छोटा सा फोर्स है, तो डिस्टेंस जो ट्रैवलिंग होएगा, वेलोसिटी जो रहेगी, एक्सेलरेशन जो प्रोड्यूस होएगा वो बहुत कम रहेगा। तो लेकिन है कि अगर फ्रिक्शन नहीं रहेगा तो ये चीज़ होगा ही। तो क्या लिखा, then he will start moving towards Virat under the action of this force, we can calculate his acceleration. अब हम इसके ऊपर जो एक्सेलरेशन आने वाला है और जिसकी वजह से जो वेलोसिटी आने वाला है, तो we can calculate his acceleration and velocity by using Newton's law of motion. तो न्यूटन्स के जो तीन लॉ दिखे थे उसके बेस पे हम ये भी फाइंड आउट कर सकते हैं कि इसके ऊपर कितना एक्सेलरेशन आएगा, जिसकी वजह से उसकी वेलोसिटी क्या रहेगी। और एक्सेलरेशन देने के बाद ही वेलोसिटी प्रोड्यूस होता है, ये आपको याद रखना है। एक्सेलरेशन जैसे जैसे आप इंक्रीज़ करोगे वेलोसिटी, वेलोसिटी भी क्या होता है, इंक्रीज़ होता है। चलिए इसके बाद देखते हैं कि अब यहाँ पे हमको कंडीशन दिया है कि अगर इनका फ्रिक्शन ज़ीरो कर दिया जाता है, मतलब इनके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स अगर एक्ट नहीं कर रहा है, तो इनके बीच में जो फोर्स है जो 4.002 into ten to minus seven newton का है, उसके वजह से जो महेंद्र जो है वो विराट की तरफ जो चलना शुरू करेगा, तो किस एक्सेलरेशन, कौन सा एक्सेलरेशन यहाँ पे प्रोड्यूस होएगा जिसकी वजह से इसकी तरफ चलेगा, वो आपको फाइंड आउट करना है। तो चलिए सेकेंड एग्जांपल देखते हैं। तो देखिए सेकेंड एग्जांपल में क्या लिखा है कि इन द अबव एग्जांपल, मतलब फर्स्ट वाले क्वेश्चन में, assuming that the bench on which Mahendra is sitting is frictionless. महे महेश के समझिए, किसी का भी समझिए, दोनों का भी समझिए, या महेंद्र का ही समझिए कि वो फ्रिक्शनलेस है, उसके अंदर कोई फ्रिक्शन नहीं है। हाँ, महेंद्र का समझिए, सिर्फ महेंद्र का। तो on which Mahendra is sitting is frictionless starting with zero velocity. तो पहले तो वो स्टेशनरी रहेगा, पहले तो वो रुका रहेगा, इसके लिए स्टार्ट होगा ज़ीरो वेलोसिटी से, मतलब इनिशियल वेलोसिटी जो है वो ज़ीरो रहेगी। What will be Mahendra Mahendra's या Mahendra's velocity of motion towards Virat after one second. तो एक सेकेंड के बाद महेंद्र का जो वेलोसिटी रहेगा, जो विराट की तरफ रहेगा, वो कितना रहेगा। मतलब आपसे क्या पूछ रहा है कि इनिशियल वेलोसिटी इसकी ज़ीरो है और फिर वो ज़ीरो से इंक्रीज़ होगी, तो एक सेकेंड के बाद कितना हो जाएगा। तो इसका मतलब आपसे फाइनल वेलोसिटी पूछा है, मतलब आपसे v पूछा है। तो u दिया है और v आपसे पूछा है और यहाँ पे टाइम दिया है कितना, वन सेकेंड। तो अगर गिवन की बात करेंगे हम लोग तो आपको इनिशियल वेलोसिटी दिया है ज़ीरो मीटर पर सेकेंड और आपको फाइनल वेलोसिटी आपसे पूछा है और आपको टाइम दिया है। अब इनको सबको मिलाना है और आप आ, आपको चेक करना है कि इसमें कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे। उसके पहले ये चीज़ देखिए क्या लिखा है कि will this velocity change with time and how. तो जो हमको वेलोसिटी मिलेगा क्या वो टाइम के साथ चेंज होगा, तो किस तरह होगा, तो ये डिस्कस हम लास्ट में करेंगे। पहले वेलोसिटी फाइंड आउट कर लेते हैं। तो कौन सा फॉर्मूला यूज़ करेंगे वो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है।
तो देखिए हमने शुरुआत में देखा था ये सारे फॉर्मूले, जिसमें से ये फार्मूला यहाँ पे यूज़ क्यों नहीं होने वाला, क्योंकि ये फार्मूला सिर्फ एक ही चीज़ के लिए यूज़ हो रहा है ज़्यादातर, कि दो बॉडीज़ के बीच में जो अट्रैक्ट ग्रेविटेशनल फोर्स है वो किस तरह मिलेगा, तो ये तो हमको नहीं फाइंड आउट करना है। दूसरा अगर यहाँ पे चलते हैं तो हमारे पास देखिए ये फॉर्मूले के लिए फाइनल वेलोसिटी हमसे पूछा है, तो ये फार्मूला यूज़ यूज़ हो सकता है। तो इसके लिए आपको क्या क्या चाहिए, अगर आपको ये फाइंड आउट करना है तो आपको ये तीनों चीज़ आपके पास होना चाहिए। तो इसमें से u आपके पास है इनिशियल वेलोसिटी, t आपके पास है वन सेकेंड और a आपके पास नहीं है। देखिए a नहीं है तो विदाउट a आप v नहीं फाइंड आउट कर सकते हो, अगर a होता तो आप v find out कर सकते थे। दूसरा अगर यहाँ पे आते हैं तो F, M और A में से A अगर आप देख रहे हो यहाँ पे जो आपको चाहिए, अगर ये A आपको मिल जाता है, T आपके पास है, U आपके पास है, तो V आपको मिल ही जाएगा। तो ये A अगर आप यहाँ से ढूंढ के सोच रहे हो कि यहाँ पे सब्सटीट्यूट करें, तो यहाँ पे A पाने के लिए आपके पास मास होना चाहिए और आपके पास फोर्स होना चाहिए। तो किसके फोर्स की बात कर रहे हैं यहाँ पे, कौन किसके तरफ मूव होने वाला है, विराट महेंद्र की तरफ जाने वाला है क्या महेंद्र विराट की तरफ जाने वाला है? फोर्स किसके ऊपर अभी एग्जर्ट हो रहा है? फोर्स तो दोनों के ऊपर एग्जर्ट हो रहा है। महेंद्र के ऊपर जितना फोर्स विराट प्रोड्यूस कर रहा है उतना ही विराट के ऊपर महेंद्र भी कर रहा है। लेकिन मैंने आपको बताया था कि जो हैवी बॉडी रहेगा वो लोअर कम वाले बॉडी के ऊपर क्या करेगा, एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करेगा। तो महेंद्र को मूव होना है विराट की तरफ, विराट को मूव नहीं होना है। तो हमको महेंद्र का मास और महेंद्र के ऊपर जो फोर्स है उसके बारे में समझना है। तो महेंद्र के ऊपर फोर्स वही जो अभी हमने फोर्स फाइंड आउट किया था एग्जाम्पल वन में। तो आपके पास फोर्स है और मास जो है महेंद्र का वो भी आपके पास है सेवेंटी फाइव के जी। इसका मतलब है कि अगर हम देखें तो हमारे पास मास है महेंद्र का सेवेंटी फाइव के जी और जो फोर्स हमने अभी फाइंड आउट किया था four point zero zero two into ten to minus seven वो भी है। तो अब अगर हमारे पास फोर्स है और हमारे पास मास है तो इन दोनों को मिला के हम एक्सेलरेशन जो है वो फाइंड आउट कर सकते हैं, क्योंकि इस एक्सेलरेशन को जब हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट करेंगे इस इक्वेशन में तो आपको मिल जाएगा वेलोसिटी, तो एक्सेलरेशन भी मिलेगा और वेलोसिटी भी मिलेगा। आपको वेलोसिटी पूछा है तो आपको वेलोसिटी फाइनली बताना है। इसका मतलब यहाँ पे दो चीज़ें आपको करना पड़ेगा, पहले एक्सेलरेशन फाइंड आउट करना पड़ेगा और फिर जब एक बार आप आपके पास ये वाले फॉर्मूले से कि F which is equal M A Newton का सेकेंड लॉ, ये फॉर्मूला मिलने के बाद, ये फॉर्मूले से आपको एक्सेलरेशन जब मिल जाएगा तो आपको एक्सेलरेशन का वैल्यू इसमें सब्सटीट्यूट करना है और फिर आपको वेलोसिटी फाइंड आउट करना है। तो चलिए शुरू करते हैं, पहले एक्सेलरेशन फाइंड आउट करते हैं। तो चलिए हमको force which is equal M into A वाला फार्मूला यूज़ करना है, जिसके लिए हम न्यूटन का सेकेंड लॉ लिखेंगे और लिखेंगे कि according to Newton second law force का जो फार्मूला है वो है m इंटू ए, लेकिन आपको एक्सेलरेशन फाइंड आउट करना है तो ये फार्मूला चेंज कर देंगे हम, A which is equal to M upon sorry F upon M, क्योंकि m वहाँ पे जाएगा तो फोर्स अपॉन एम हो जाएगा, तो यहाँ पे एफ अपॉन एम आ जाएगा, तो ये हो जाएगा एफ अपॉन एम। अब इसमें से F क्या है, F आपके लिए यही है, क्या चीज़, four point zero zero two multiply by ten raise to minus seven और डिवाइड बाय आपको m चाहिए तो m मास है सेवेंटी फाइव के जी, तो आपको यहाँ पे लिखना है सेवेंटी फाइव। तो अब इसको सॉल्व करना है।
तो अब देखिए इसको किस तरह सॉल्व करेंगे। हम क्या करते हैं, पहले जो पॉइंट है इसको रिमूव करते हैं। तो पॉइंट के बाद तीन प्लेसेस है तो आपको तीन ज़ीरो वाला थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो ये हट जाएगा। लेकिन आपको पता है कि थाउजेंड से अगर आपने मल्टीप्लाई किया तो आपको डिवाइड भी करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि which is equal to four point zero zero two into ten raise to minus seven into thousand upon thousand, मतलब इसमें सेवेंटी फाइव सेम रहेगा, उसके बाद इंटू थाउजेंड। तो यहाँ पे आपको ये समझना है कि ये जो थाउजेंड है, जब इसको आप 4.002 से मल्टीप्लाई करोगे तो इसका डेसिमल चला जाएगा। तो इसको दोनों को मिला के आपको मिलेगा 4002 और फिर यहाँ पे बचता है ten raise to minus seven, नीचे है सेवेंटी फाइव और into ten raise to three है, ये आपको पता है, पहले मैंने बताया था। तो ये जो नीचे टेन रेस टू थ्री है, जब ये ऊपर चला जाएगा तो ये ten raise to minus three हो जाएगा। और फिर आप इन दोनों को अगर आप सॉल्व करते हो तो a raise to m into a raise to n है, तो दोनों को प्लस करना पड़ेगा। तो minus seven plus minus three मतलब minus seven plus into minus minus मतलब माइनस सेवन और माइनस थ्री माइनस टेन हो जाएगा। तो फाइनली ये हम लिख सकते हैं इस तरीके से कि four zero zero two multiply by ten raise to minus ten और फिर अपॉन सेवेंटी फाइव, जिसमें से हम क्या करते हैं, इसको डिवाइड करते हैं सेवेंटी फाइव से। तो आप अगर इसको डिवाइड करते हो जो सिंपल है तो आपको मिल जाएगा fifty three point thirty six, fifty three point thirty six और ये जो है ten raise to minus ten ये आपके पास इसी तरह रहेगा। फिर आपको क्या करना है, फिर से वन डेसिमल तक लाना है। तो अगर इसको आप यहाँ पे लाते हो तो आपको पता है कि टेन से डिवाइड करना पड़ेगा। तो अगर मैं आपको यहाँ पे लिख के बता दूँ तो ये हो जाएगा फाइव थ्री पॉइंट थर्टी सिक्स को अगर आप टेन से डिवाइड करते हो तो आपको टेन से मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा। अब इन दोनों को मिला के क्या हो जाएगा, ये पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा और ये बन जाएगा फाइव पॉइंट थ्री थ्री सिक्स, लेकिन ये जो टेन है ये उसी तरह बचेगा। तो इसका पावर क्या है, वन है। तो इसका मतलब है कि अगर हम ये पॉइंट को यहाँ पे लाते हैं तो, तो ये बनेगा five point three three six into ten raise to minus ten ये वाला, फिर into ten raise to one आ जाएगा ये वाला, और फिर से a raise to m into a raise to n है तो इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो माइनस और प्लस माइनस होएगा तो टेन में से वन गया तो नाइन हो जाएगा। तो इसका मतलब है कि फाइनली एक्सेलरेशन का जो वैल्यू है वो आपको मिलेगा five point three three six into ten raise to minus nine, जिसमें से आप क्या करो, इसको राउंड ऑफ करो, थर्ड वाला जो है वो फाइव से ज़्यादा तो एक इसमें आप uh, लिख सकते हो, तो which is equal to five point three four कर सकते हो, क्योंकि आपको पता है कि दो डेसिमल तक रखने के लिए आप इसको राउंड ऑफ कर सकते हो अगर फाइव या फाइव से ज़्यादा है, और into ten raise to minus nine, तो ये हो जाएगा आपका एक्सेलरेशन। तो अब आपके पास अगर एक्सेलरेशन मिल गया है तो अब आप we find out कर सकते हो न्यूटन के फर्स्ट लॉ से। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि according to Newton's first law v which is equal to u plus a t, जो मैंने आपको बताया था। तो अब हमारे पास u तो वही है, इनिशियल वेलोसिटी जो ज़ीरो रहेगा, फिर प्लस ए एक्सेलरेशन जो आपको अभी मिला है तो वो आप लिखोगे five point three four into ten raise to minus nine और फिर मल्टीप्लाई बाय टी, तो मल्टीप्लाई बाय टी, तो टी आपको वन सेकेंड दिया तो मल्टीप्लाई बाय वन करेंगे तो ज़ीरो तो ऐसे ही चला जाएगा और five point three four into ten raise to minus nine को अगर आप वन से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको सेम ही मिलेगा, तो which is equal to five point three four into ten raise to minus nine और वेलोसिटी है तो आपको मालूम इसका यूनिट रहेगा मीटर पर सेकेंड, तो ये उसका वेलोसिटी रहेगा, मतलब एक्सेलरेशन और वेलोसिटी यहाँ पे सेम है। फिर क्योंकि टाइम वन ही वन सेकेंड है। फिर देखिए क्या लिखा कि will this velocity change with the time and how. तो ये जो वेलोसिटी है जैसे जैसे टाइम इंक्रीज होगा तो क्या ये वेलोसिटी भी चेंज होगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। यहाँ तक इसमें जो वेलोसिटी पूछा था वो हमने कर लिया। अब हम देखते हैं कि ये जो वेलोसिटी है ये टाइम के साथ चेंज होता है या नहीं होता है। तो चलिए आगे देखते हैं। तो चलिए जो क्वेश्चन है कि will this velocity change with time and how, तो क्या ये जो वेलोसिटी है वो टाइम के साथ चेंज होगा। तो अभी जो वेलोसिटी मिला आपको वो कितना मिला, वो मिला आपको five point three four into ten raise to minus nine. अब ये अगर उसका फॉर्मूला है v which is equal to u plus a t, तो u तो इनिशियल वेलोसिटी ज़ीरो है, एक्स, अभी जो एक्सेलरेशन था वो भी यही मिला था आपको five point three four into ten raise to minus nine. तो टाइम जो अभी वन सेकेंड हमने सब्सटीट्यूट किया था, अगर वो फाइव सेकेंड हो जाएगा तो आप इसको जब मल्टीप्लाई करोगे तो ऑब्वियसली एक्सेलरेशन बढ़ेगा, आ, मतलब ये वैल्यू बढ़ेगा ऐसे समझिए। और फिर अगर टोटल देखोगे तो वेलोसिटी भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा, मतलब टाइम के इंक्रीज होने पे वेलोसिटी भी इंक्रीज होगा। और दूसरा अगर हम एक्सेलरेशन और फोर्स की बात करेंगे, और ये एक चीज़ याद रखिए कि टाइम के इंक्रीज होने से वेलोसिटी ऑब्वियसली क्या होएगा, इंक्रीज होगा। और चलिए फोर्स और एक्सेलरेशन में कोई चेंजेस होता है क्या, ये भी एक चेक करते हैं। फॉर एग्जांपल एक जनरल एग्जांपल लीजिए कि एक बॉडी है जिसका मास है फाइव के जी और उसके ऊपर जो एक्सेलरेशन है अभी फ़िलहाल वो है टू मीटर पर सेकेंड, और इसलिए उसका जो फोर्स रहेगा वो रहेगा टेन न्यूटन। क्यों? क्योंकि force which is equal to mass into acceleration, तो फाइव टू ज़ा टेन होएगा, फाइव मास है और टू एक्सेलरेशन है तो फाइव टू ज़ा टेन हो रहा है, तो फोर्स भी आपको टेन न्यूटन मिलेगा। या अगर आप देखते हैं एक्सेलरेशन फाइंड आउट करते हैं तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होएगा, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो मास वहाँ पे जाएगा तो फोर्स डिवाइड बाय मास हो जाएगा, तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला जाएगा फोर्स डिवाइड बाय मास, और फोर्स टेन न्यूटन है, मास फाइव के जी है, तो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, तो टू मीटर पर सेकेंड जो है वो स्क्वायर, हाँ two metre per second square, ये क्या हो गया उसका एक्सेलरेशन हो गया। अब यहाँ पे ये आपको देखना है कि अगर ये फोर्स बढ़ के टू ट्वेंटी सॉरी टेन न्यूटन से हट के अगर ट्वेंटी न्यूटन हो जाता है, मतलब अगर फोर्स बढ़ जाता है, इस मास वही है, अगर फोर्स बढ़ जाता है तो क्या एक्सेलरेशन में कोई चेंजेस आएगा? तो आप चेक करिए, वापस से वही फॉर्मूला लिखिए फोर्स अपॉन मास, इस बार फोर्स आपका टेन से ट्वेंटी हो गया है, मास वही है फाइव, तो अब अगर इसको डिवाइड करते हो तो आपको मिलता है फाइव फोर ज़ा twenty, four metre per second square.
तो देखिए एक्सेलरेशन बढ़ गया। कैसे बढ़ा? न्यू फोर्स से बढ़ने से। मैं आपको एग्जांपल दूंगा, बताऊंगा कैसे ये बात है। यहाँ पे इतना समझिए कि फोर्स जब टेन था तो acceleration two metre per second square था, लेकिन फोर्स जैसे इंक्रीज़ हुआ तो एक्सेलरेशन भी इंक्रीज़ हुआ। तो अभी जो हम बॉडी देख रहे हैं विराट का और महेंद्र का, अगर उनके बीच का डिस्टेंस अभी सपोज़ वन मीटर है, तो आपने देखा था कि जब विरा महेंद्र ये इस तरफ है सपोज़, महेंद्र जब विराट की तरफ आएगा तो डिस्टेंस तो कम हो जाएगा, कुछ देर के बाद, कुछ घंटों के बाद डिस्टेंस कम हो जाएगा। और आपको पता है कि न्यूटन ने क्या बोला था कि जैसे जैसे मैंने स्टार्ट वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि जैसे जैसे डिस्टेंस कम होता है फोर्स बढ़ता है दोनों के बीच का। तो अगर फोर्स बढ़ जा रहा है तो इसका मतलब है कि फिर एक्सेलरेशन भी बढ़ जा रहा है, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया कि फोर्स के बढ़ने से एक्सेलरेशन बढ़ता है। तो जैसे महेंद्र विराट की तरफ नज़दीक होने वाला रहेगा तो दोनों का डिस्टेंस कम हो जाएगा, और डिस्टेंस के कम होने से इन्वर्स रिलेशन मैंने आपको बताया था कि force is inversely proportional to the square of the distance, मतलब जैसे जैसे डिस्टेंस कम होगा फोर्स बढ़ेगा। तो जब फोर्स बढ़ेगा तो जो भी एक्सेलरेशन रहेगा वो भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। मतलब यहाँ पे दो चीज़ समझिए कि टाइम के साथ में वेलोसिटी तो बढ़ ही रहा है, साथ ही साथ में फोर्स के साथ में मास सॉरी एक्सेलरेशन भी बढ़ेगा। और वही चीज़ यहाँ पे टेक्स्ट बुक में दिया है कि Mahendra's velocity after one second will be five point three four into ten to minus nine, ये टेन टू माइनस नाइन है metre per second. This is an extremely small velocity. हमको पता है कि बहुत मामूली सा ये वेलोसिटी, बहुत ही स्लो वेलोसिटी है। The velocity will increase with time, लेकिन ये है कि टाइम के इंक्रीज होने से वेलोसिटी बढ़ेगा बिकॉज ऑफ द एक्सेलरेशन, क्योंकि एक्सेलरेशन भी इंक्रीज होगा क्योंकि वो बॉडी नज़दीक होने लगेगा। फिर देखिए क्या लिखा है कि the acceleration will also not remain constant. और एक्सेलरेशन कैसे कांस्टेंट होएगा, क्योंकि आपको मैंने पहले बताया कि फोर्स बढ़ेगा तो एक्सेलरेशन बढ़ेगा, और फोर्स क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि बॉडी नज़दीक में आ रही है। तो the acceleration will also not remain constant because as Mahendra moves towards Virat, जैसे जैसे महेंद्र क्या करेगा, विराट की तरफ मूव होएगा, the distance between them will decrease, उनके बीच का जो डिस्टेंस होएगा वो कम होएगा, causing an increase in the gravitational force, और उनके बीच का जो अट्रैक्शन फोर्स है वो इंक्रीज होगा, और जब वो इंक्रीज होगा तो एक्सेलरेशन भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज होगा, और thereby increasing the acceleration as per Newton second law of motion, क्योंकि न्यूटन का सेकंड लॉ ऑफ मोशन आपने देखा F which is equal to mass into acceleration, जो मैंने आपको अभी अभी बताया, तो ये यहाँ पे दिया है। उसके बाद फिर एक लास्ट एग्जाम्पल के लिए, एग्जाम्पल नहीं दिया आपको, एक क्वेश्चन दिया है कि एग्जाम्पल मैंने लिया है कि assuming the acceleration in example two above remains constant, since acceleration तो चेंज होगा ही, क्योंकि विरा, विराट की तरफ अगर महेंद्र मूव हो रहा है, डिस्टेंस कम हो रहा है, फोर्स ज़्यादा हो रहा है, तो एक्सेलरेशन भी चेंज होते रहेगा। लेकिन आपको क्या बोला है कि अज्यूम करिए ऐसा कि एक्सेलरेशन जो है एग्जाम्पल टू में है वही रहेगा, वही चीज़ रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, मतलब एक्सेलरेशन आपको सेम ही लेना है।
मतलब आप समझिए कि गिवन में आपके पास एक्सेलरेशन है 5.34 point three four into ten to minus nine metre per second square. और फिर हमसे क्या पूछा कि how long will Mahendra take to move one centimetre towards Virat. तो विराट की तरफ महेंद्र तो मूव होना चालू होने वाला है क्योंकि हमने फ्रिक्शनल भी हटा दिया है और अब हम क्या करने वाले हैं, एक्सेलरेशन को भी सेम रखने वाले हैं। तो एक सेंटीमीटर का डिस्टेंस सिर्फ एक सेंटीमीटर खसकने के लिए महेंद्र को विराट की तरफ सिर्फ एक सेंटीमीटर अगर खत-, खसकना है, मूव होना है, तो हाउ लॉन्ग, कितना टाइम चला जाएगा। मतलब आपसे क्या पूछा है यहाँ पे, टाइम पूछा है, तो आपको टाइम पूछा है और वन सेंटीमीटर आपको, अ, डिस्टेंस बताया, मतलब डिस्प्लेसमेंट आपको दिया है वन सेंटीमीटर। अब यहीं पे आप, अ, रुक के समझिए कि डिस्प्लेसमेंट अगर आपको सेंटीमीटर में दिया है, मतलब डिस्टेंस, तो आपको पता है कि उसको मीटर में चेंज करना पड़ेगा। टाइम आपको ढूंढना, ढूँढने बोला है वो तो आपको ढूंढना पड़ेगा। Acceleration metre per second square में है ही है, आपके पास ऑलरेडी निकाला है, तो ये यूनिट को आपको चेंज करना पड़ेगा। पर यहाँ पे, अ, क्वेश्चन है कि फॉर्मूला कौन सा आप यूज़ करोगे। तो न्यूटन के जो तीन लॉज हैं उसमें से आपको कौन सा, अ, फॉर्मूला यूज़ करना है। एक्सेलरेशन आपके पास है, ये फॉर्मूले में भी एक्सेलरेशन दिख रहा है, यहाँ पे भी दिख रहा है, यहाँ पे भी दिख रहा है। आपके पास डिस्प्लेसमेंट यानी डिस्टेंस है, ऐसा समझिए, तो डिस्टेंस यहाँ पे तो नहीं दिख रहा है, डिस्टेंस यहाँ पे भी नहीं दिख रहा है, डिस्टेंस यहाँ पे दिख रहा है, डी करके दिया रहता तो भी आपको डिस्टेंस यहीं पे दिखता था, तो एस यहाँ पे आपको दिख रहा है, डिस्टेंस आपको दिया है। टाइम आपसे पूछा है तो टाइम यहाँ पे है। इनिशियल वेलोसिटी की बात करेंगे तो वो ज़ीरो ही रहेगा और टाइम वही चीज़ है, मतलब एक्सेलरेशन की बात करें तो एक्सेलरेशन कांस्टेंट आपको देखना है। तो आपको समझ में आ जाएगा कि यही फॉर्मूला आपको यूज़ करना है। ये फॉर्मूले में आप कैसे फाइंड आउट करोगे, आपके पास डिस्टेंस आपको दिया है, डिस्टेंस कहाँ यूज़ करोगे आप, तो डिस्टेंस का आपको यूज़ करना है क्योंकि डिस्टेंस स्पेसिफिकली एक सेंटीमीटर की बात किया है, तो आपको एक सेंटीमीटर का ही आपको वैल्यू फाइंड आउट करना है, एक सेंटीमीटर पे ही आपको टाइम फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे आप नहीं अप्लाई कर सकते हो कि आपके पास जो फाइनल वेलोसिटी था, जो इनिशियल वेलोसिटी, वेलोसिटी था, जो एक्सेलरेशन था, जो टाइम था, उससे आप फाइंड आउट करोगे उससे। तो टाइम आपको फाइंड आउट करना है जब कंडीशन है एक सेंटीमीटर का, तो आपको ये फॉर्मूला यूज़ करना पड़ेगा जो न्यूटन का थर्ड लॉ है। तो हम ये फॉर्मूले से फाइंड आउट कर सकते हैं कि कितना टाइम, अ, जाने वाला है। अप्रॉक्सीमेशन मिलेगा यहाँ पे क्योंकि एग्जैक्ट टाइम नहीं मिलेगा स्टूडेंट्स। जो फाइनल आंसर रहेगा वो थोड़ा बहुत मामूली सा फ़र्क पड़ सकता है एक्चुअल, अ, आंसर से, क्योंकि, अ, ये अप्रॉक्सीमेशन है। तो हम यूज़ करेंगे, अ, न्यूटन का थर्ड लॉ और लिखेंगे according to Newton's third law, displacement जो एस है which is equal to, U T plus half A T square. और अब उसके पहले एक चीज़ और यहाँ पे करना था कि जो वन सेंटीमीटर है आपको बताया था कि वो मीटर में होना चाहिए, तो आपको यहाँ पे चेंज करना है। तो यहाँ पे हो जाएगा which is equal to one upon hundred metre, क्योंकि हंड्रेड से डिवाइड करेंगे तो मीटर में चेंज होएगा। और हंड्रेड का मतलब है टेन इंटू टेन और मतलब टेन स्क्वायर, तो नीचे अगर टेन स्क्वायर है तो ऊपर जाएगा तो टेन रेस टू माइनस टू हो जाएगा। तो आप लिख सकते हो which is equal to ten raise to minus two metre. तो ये जो एस है वो आप ten raise to minus two लोगे, तो ये, सॉरी एस के प्लेस पे आपको ये लिखना है। तो यहाँ पे हो जाएगा ten raise to minus two which is equal to U आपका इनिशियल वेलोसिटी है वो ज़ीरो है, मल्टीप्लाई बाय टाइम जो रहेगा वो भी ज़ीरो हो ही जाएगा, फिर प्लस हाफ सेम रहेगा हाफ, फिर एक्सिलरेशन आपको यही लेना है five point three four into ten raise to minus nine. थोड़ा एडजस्ट करता हूँ इसको, तो एक्सेलरेशन हो जाएगा five point three four into ten raise to minus nine और टी स्क्वायर, तो यहाँ पे टी स्क्वायर, तो आपको टी फाइंड आउट करना है। तो ये जो टी है ये जीरो के साथ मल्टीप्लाई होकर जीरो हो जाएगा, तो ये टी स्क्वायर जो है ये आपको फाइंड आउट करना है, मतलब टी स्क्वायर के बाद स्क्वायर रूट लेके टी फाइंड आउट करना है। तो अगर ये ज़ीरो हो जाता है तो ये पूरा टर्म जाने के बाद यहाँ पे क्या बचता है, और यहाँ पे बचेगा ten raise to minus two which is equal to half multiply by five point three four into ten raise to minus nine और मल्टीप्लाई बाय टी स्क्वायर। जिसमें से आपको क्या करना है, अगर टी स्क्वायर रखना है राइट uh, साइड में, तो राइट साइड इक्वल के राइट साइड में अगर आपको टी स्क्वायर रखना है तो ये सब हटाना पड़ेगा, जिसमें से टू यहाँ पे डिवाइड हुआ है तो यहाँ पे जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो two multiply by ten raise to minus two, क्योंकि ये वहाँ यहाँ पे जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये जो मल्टीप्लाई हुआ है इसके साथ ये यहाँ पे आके डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो कि divide by five point three four multiply by ten raise to minus nine, जिसमें से हम क्या करते हैं ten raise to minus nine को जब ऊपर लेके जाएंगे तो थोड़ा इस तरफ लिखता हूँ मैं, तो ये हो जाएगा two multiply by ten raise to minus two multiply by, ये ऊपर जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा तो टेन रेस टू नाइन हो जाएगा और नीचे रहेगा फाइव पॉइंट थ्री फोर और फिर यहाँ पे रहेगा टी स्क्वायर। फिर इन दोनों को अगर सॉल्व करोगे तो a raise to m into a raise to n है तो एम प्लस एन आएगा, मतलब माइनस टू प्लस नाइन, तो माइनस और प्लस माइनस होएगा तो नाइन में से टू माइनस करेंगे तो सेवन हो जाएगा। तो ये फाइनल हो जाएगा two multiply by two multiply by ten raise to seven और फिर अपॉन फाइव पॉइंट थर्टी फोर और which is equal to t square. और अब अगर आपको इसको सॉल्व करना है तो ये पहले पॉइंट हटाइए, तो पॉइंट कैसे हटेगा, पॉइंट के बाद दो प्लेस है, हंड्रेड अपॉन हंड्रेड से मल्टीप्लाई करने पे हटेगा, तो आपको ऐसा लिखना पड़ेगा, मैं आपकी सिंप्लीफिकेशन के लिए बता रहा हूँ। तो two into ten raise to seven है इंटू हंड्रेड करना पड़ेगा, फिर upon five point three four multiply by hundred करना पड़ेगा which is equal to t square. तो ये जो हंड्रेड है इसको जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका डेसिमल चला जाएगा, लेकिन ये जो हंड्रेड है ये यहीं पे रह जाएगा। तो आप चाहिए तो इसको इससे मल्टीप्लाई करिए क्योंकि हमको फाइनली डिवाइड करना है, इसके साथ ऐड नहीं करेंगे। तो two into two into hundred क्या हो जाएगा, टू हंड्रेड, तो जिसमें टू इंटू हंड्रेड हम यहाँ पे टू हंड्रेड लिख देते हैं और into ten raise to seven और फिर अपॉन इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो इसका डेसिमल पॉइंट चला जाएगा और ये हो जाएगा फाइव थर्टी फोर और फिर which is equal to t square. अब देखिए आपको इसको डिवाइड करना है इससे, अभी भी ये छोटा नंबर है तो इसको बड़ा नंबर करेंगे और डिवाइड करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, छोटा रखेंगे तो जीरो पॉइंट समथिंग आएगा। तो हम क्या करते हैं इसमें से ये टू हंड्रेड है और ये टेन रेस टू सेवन है, तो एक टेन यहाँ पे लेके इसको टू थाउजेंड कर देते हैं, तो ये टेन रेस टू सिक्स हो जाएगा। तो ये हो जाएगा टू थाउजेंड Into ten raise to six, एक ज़ीरो मतलब टेन इधर आ गया तो two hundred into ten two thousand हो गया और नीचे फाइव थर्टी फोर आ जाएगा। तो अपॉन फाइव थर्टी फोर और which is equal to T square. अब आपको क्या करना है, टू थाउजेंड को डिवाइड करना है फाइव थर्टी फोर से। आप इसको ट्राई करिए, मैं आपको बताता हूँ कहाँ तक डिवाइड करना है। आपको टू डेसिमल तक डिवाइड करना है तो थ्री पॉइंट सेवन फोर तक आएगा, उसके बाद फाइव आएगा, तो आपको फाइव में से एक यहाँ पे लेके थ्री पॉइंट सेवन फाइव पे ख़त्म करना है। तो ये थ्री पॉइंट सेवन फाइव हो जाएगा, ईजी डिवीजन है, आप कर सकते हो। तो इसका जो वैल्यू है वो मिल जाएगा आपको थ्री पॉइंट सेवन फाइव। तो इन दोनों के प्लेस पे आ जाएगा three point seven five multiply by ten raise to six which is equal to T square. तो ये टी के स्क्वायर का फॉर्मूला है, आपको टी फाइंड आउट करना है। और फिर से थोड़ा सा कन्फ्यूजन ये कि इसका स्क्वायर रूट आपको नहीं मिलेगा, तो आप क्या करिए, पॉइंट को हटाइए तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो सपोज करिए आपने हंड्रेड से मल्टीप्लाई भी किया और हंड्रेड से डिवाइड भी किया है, और या यहाँ पे लिख के बताता हूँ, three point seven five into ten raise to six है, आपने हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया और हंड्रेड से डिवाइड किया, तो इसके और इसके वजह से ये बन जाएगा थ्री सेवेंटी फाइव, और नीचे का जो हंड्रेड है वो टेन स्क्वायर है और ऊपर एक टेन रेस टू सिक्स भी है। जब ये ऊपर जाएगा तो ten raise to minus two हो जाएगा, और जब आप इन दोनों को सॉल्व करोगे तो टेन रेस टू फोर आ जाएगा। मतलब finally three seventy five into ten raise to four दिखाई देगा आपको। तो three seventy five into ten raise to four हो जाएगा which is equal to T square, और देयरफॉर टी का जो वैल्यू है वो रूट के अंदर हो जाएगा three seventy five into ten raise to four. Ten raise to four का मतलब है फोर ज़ीरो, मतलब हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। तो इसका स्क्वायर रूट हंड्रेड है, मतलब यहाँ पे हंड्रेड आ जाएगा, सिर्फ इसका स्क्वायर रूट आपको निकालना पड़ेगा। तो इसका स्क्वायर रूट आपको मिल जाएगा हंड्रेड, और इसका अगर आप डिवीजन मेथड से अगर निकालोगे, अगर आप स्क्वायर रूट और टू डेसिमल तक अगर रखोगे तो आपको नाइनटीन पॉइंट थर्टी सिक्स मिलेगा। डिवीजन मेथड से स्क्वायर रूट निकालना पड़ता है, जो प्राइमरी सेक्शन में हमने सीखा भी है। अब अगर आप इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिल जाएगा वन नाइन थ्री सिक्स, और सिंस आपने टाइम फाइंड आउट किया है तो आपको मालूम है कि टाइम का यूनिट सेकंड था, तो ये सेकंड में मिला है। तो आ, आपको अगर सेकंड में रखना है तो सेकंड में रखिए, या अगर आप सिक्सटी से डिवाइड करोगे इसको तो आपको मिनट्स में मिल जाएगा। तो सिक्सटी से डिवाइड करेंगे तो आपको मिल जाएगा थर्टी टू पॉइंट ट्वेंटी सिक्स, मतलब थर्टी टू मिनट्स और ट्वेंटी सेकेंड्स। तो इस तरीके से आपको टाइम मिलेगा। तो यहाँ पे लिखा है कि एक सेंटीमीटर सिर्फ इतने डिस्टेंस को मूव होने के लिए थर्टी टू मिनट्स चला जाएगा, हाफ, हाफ एन आवर से ज़्यादा चला जाएगा। और एक अप्रॉक्सीमेशन, हल्का सा इधर उधर चेंजेस आ सकता है, और वो बोर्ड एग्जाम में भी चलता है स्टूडेंट्स। तो चलिए यहाँ पे एग्जाम्पल जो था पेज नंबर सिक्स पे वो यहाँ पे फिनिश होता है। मिलते हैं पार्ट सेवन में। Thank you very much.